आज फाइनल मुकाबला मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच खेला जा रहा है। इस मुकाबले में मुंबई इंडियंस ने पहले बल्लेबाजी करते हुए आठ विकेट के नुकसान पर एक सौ उनचास रन बना लिए। चलिए इस मैच को लेकर हम बात करेंगे मेरे सहयोगी मोहित और दूसरे सहयोगी ओम प्रकाश जी से और जानेंगे कि कैसे मुंबई इंडियंस ने अच्छी शुरुआत के बाद इतना कम स्कोर बनाया। तो ओम प्रकाश जी, जैसे मुंबई इंडियंस की बल्लेबाजी देखी गई, रोहित शर्मा और क्विंटन डिकॉक ने अच्छी शुरुआत करी थी, इसके बाद लेकिन टीम जो दूसरे बल्लेबाज थे काफ़ी लड़खड़ाते हुए दिखे, तो क्या कहेंगे आप?
देखिए, यहाँ पर पहले कहा जा रहा था कि हो सकता है कि जो मुंबई इंडियंस की इतनी शक्तिशाली बैटिंग है वो सीएसके के बल्लेबाज गेंदबाजों पर भारी पड़ जाएगी, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी ने जिस तरह से चालाकी भरी कप्तानी की उस वो उनकी लाजवाब कप्तानी रही। रोहित शर्मा और क्विंटन डिकॉक ने खेला जरूर शुरू में बढ़िया, क्विंटन डिकॉक ने उनतीस रन किए और तीन छक्के उन्होंने जड़े, लेकिन इसके बाद जैसे ही उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी ने देखा कि हमारा जो तेज बॉलर्स है दीपक चाहर पिट रहे हैं, तो उन्होंने उनको चेंज चेंज किया और उसके बाद में वो हरभजन सिंह को लेकर आए।
जी। जी जी।
हरभजन सिंह ने उस मैच में उस ओवर में महज सात रन दिए। उसके बाद में मुंबई इंडियंस के बल्लेबाजों पर दबाव बन गया अगले ओवर में, और अगले ओवर जैसे ही लेकर के दीपक चाहर आए उन्होंने आउट कर दिया।
जी, अगर इस मुकाबले की बात करें मोहित की, महेंद्र सिंह धोनी की एक बारी फिर से चालाकी देखने को मिली। हालांकि इस टूर्नामेंट की बात करें तो मुंबई इंडियंस की टीम ने पिछले तीन मुकाबलों में चेन्नई को शिकस्त दी है, तो फाइनल मुकाबले के लिहाज से आप कैसे देखते हैं कि चेन्नई जीत पाएगी मुंबई इंडियंस के खिलाफ?
देखिए, आज का मैच देखा जाए तो काफ़ी कड़ा देखने को मिला। अभी तक देखा जाए जैसे कि हिसाब से जिन्होंने शुरुआत की, दोनों की शुरुआत बेहद अच्छी रही, लेकिन हालांकि बाद में उस हिसाब से किरण पोलार्ड, हार्दिक पांड्या हालांकि निभा पाए, लेकिन इस मैच में मुझे लगता है कि मुंबई इंडियंस की गेंदबाजी काफ़ी कड़ी है, तो चेन्नई के सामने मुझे लगता है कि इतना आसान होगा इस इस डेढ़ सौ रनों के लक्ष्य को पार पाना, क्योंकि हमारी टीम में हार्दिक पांड्या है, कृणाल पांड्या है, तमाम तरह की ऑलराउंडर से लेके तेज गेंदबाजी से लेके और तमाम तरह की टीम मजबूत है। मलिंगा, क्योंकि आप जानते हैं किसी भी वक्त फाइनल में कब कुछ भी कर सकते हैं, तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं मुकाबला काफ़ी टफ होगा और कड़ा होगा, कुछ भी दर्शकों को बहुत मज़ा आने वाला है इस मुकाबले में। हालांकि एक मैं बात आपसे अलग हटना चाहूँगा, किरण पोलार्ड वाला विवाद जो कि बहुत ज़रूरी है, डिस्कस होना बहुत ज़रूरी है कि पहली बॉल उन्होंने देखा, आपने बोला कि ऑफ स्टंप से बाहर चौड़ा चले, तो समझ में आता है कि दूसरी गेंद थी, वाइट नहीं दी, करार दी, लेकिन जब तीसरी गेंद आप देखेंगे कि वो क्रीज के अंदर, पूरी वाइट थी, क्रीज के अंदर थे, उसके बाद जो कंट्रोवर्सी हुई उन्होंने बल्ला फेंक दिया और अंपायर आए, तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं अंपायर को समझना चाहिए था कुछ ना कुछ विवाद, क्योंकि जब इस तरह का विवाद हुआ था धोनी मैदान के अंदर आ गए थे, है ना, तो इस वक्त धोनी कुछ नहीं बोले।
जी जी। ऑफ जी जी वाइट पूरी वाइट थी। जी। जी।
अगर क्रिकेट की अगर फेयरनेस की बात की जाती है तो इस विवाद को कहीं ना कहीं आना चाहिए। तो रोहित शर्मा देखिए आप शांत स्वभाव नजर आए, बल्कि धोनी कूल कहा जाता है, वो अपना आपा खो गए थे उस मैदान के दौरान।
जी। जी जी।
लेकिन ये मुझे लगा कि फाइनल मुकाबले के दौरान इतनी खराब अंपायरिंग करना सही में बहुत बड़ा विवाद खड़ा करता है इस मुकाबले को लेके।
जी। ओम प्रकाश जी, अगर मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स की फाइनल मुकाबले की बात करें तो आपको 2013 का वो मुकाबला तो याद होगा जहां पे मुंबई इंडियंस ने यही स्कोर बनाया था, हालांकि चेन्नई को उस मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा था।
जी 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 अरुण, हम आपको बताना चाहेंगे कि वो मुकाबला ईडन गार्डन कोलकाता में खेला गया था साल दो हज़ार तेरह का वो सीज़न था, उस मैच में पहले बल्लेबाजी करते हुए मुंबई इंडियंस ने 148 रन बनाए थे और बाद में बेहतरीन बॉलिंग करते हुए मुंबई इंडियंस के गेंदबाजों ने चेन्नई सुपर किंग्स को एक सौ पच्चीस एक सौ पच्चीस रनों पर समेट दिया था और वो, वो खिताब जीते थे।
जी। जी। तो अगर मोहित, अब क्या मैच प्रिडिक्शन क्या होने वाली है आपकी तरफ से, कौन सी टीम अब खिताब जीतने वाली है?
देखिए, मैच मेरे हिसाब से प्रेडिक्शन करना बहुत नहीं क्रिकेट के लिहाज से, क्योंकि कुछ भी हो सकता है मुकाबले में, लेकिन मुझे लगता है कि मुकाबला काफ़ी कड़ा होगा और काफ़ी दिलचस्प देखने को मिलेगा। हालांकि मैं दिल से मुंबई फैंस हूँ तो मैं चाहूँगा मुंबई जीते, लेकिन क्रिकेट में कोई प्रेडिक्शन नहीं हो सकती मेरे। हालांकि मैं दिल से चाहूँगा कि मुंबई जीते। ये हमारे ओम प्रकाश जी चेन्नई समर्थक हैं, पूरे मैच में काफ़ी उत्साहित नजर आए विकेट लेने जब मुंबई की गिरी, तो मैं चाहूँगा कि इसी तरीके से मुंबई जल्दी विकेट लेती रहे ताकि मुझे भी उत्साहित होने का अवसर मिले।
ओम प्रकाश जी, आप क्या कहेंगे?
देखिए, जिस तरह से पिछले मैच में शेन वॉटसन और फाफ डुप्लेसिस ने बल्लेबाजी की थी, अगर उस तरह से वो उसी टच में नजर आए और सुरेश रैना और महेंद्र सिंह धोनी ने मध्य क्रम में बढ़िया बॉलिंग की, बढ़िया बैटिंग की, तो मुंबई इंडियंस के लिए मुश्किल खड़ी हो सकती है। अगर चेन्नई सुपर किंग्स के बल्लेबाज अगर शुरू में आउट हो गए, जैसे वो पूर्व के मैचों में आउट होते रहे हैं, तो फिर मुंबई इंडियंस इस मुंबई इंडियंस से इस मैच में अपनी स्थिति मजबूत कर सकता है।
चलिए, अब देखना ये होगा कि मुंबई इंडियंस और चेन्नई के बीच जो ये मुकाबला खेला जा रहा है, क्या चेन्नई के स्टार्टिंग के बल्लेबाज अच्छी शुरुआत देंगे टीम को और अगला ये जो खिताब है उस पर अपना कब्जा जमाएंगे। चलिए, स्पोर्ट्स से जुड़ी और खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और आप हमारे India News Sports के चैनल को सब्सक्राइब करें।